सुप्रभात, आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा विषय है देवनागरी लिपि के दोष। इससे पूर्व हमने देवनागरी लिपि के गुण के बारे में चर्चा की थी, उनकी वैज्ञानिकता की चर्चा की थी, लेकिन संसार की कोई भी लिपि ऐसी नहीं है कि जो कि पूर्णतः वैज्ञानिक हो, पूर्णतः गुण युक्त हो, उसमें कहीं ना कहीं कोई न कोई न्यूनता या अवैज्ञानिकता ज़रूर होती है। इस प्रकार से देवनागरी लिपि की भी जब हम समीक्षा करते हैं, उस पर विचार विमर्श करते हैं, तो कुछ न्यूनताएं, कुछ कमियां निकल कर के आती हैं जो देवनागरी लिपि को पूर्णतः वैज्ञानिक लिपि बनने में उसके मार्ग में बाधक होती हैं। भाषा विज्ञान के देवनागरी लिपि के इस प्रकरण में ये महत्वपूर्ण प्रकरण है जिसके आज हम चर्चा करते हैं। विभिन्न जो बिंदु हैं उन पर विचार करेंगे कि ऐसे कौन कौन से दोष हैं देवनागरी लिपि के कि जिसके कारण इस लिपि को पूर्णतः वैज्ञानिक नहीं माना जा सकता। देवनागरी लिपि ध्वन्यात्मक न होकर के पूर्णतः आक्षरिक लिपि है और आक्षरिक लिपि पूर्णतः वैज्ञानिक लिपि नहीं होती है। वर्णनात्मक जो लिपि होती है वो पूर्णतः वैज्ञानिक लिपि मानी जाती है। अब हम जो न्यूनताएं हैं उनकी बात करते हैं। पहली जो न्यूनता है कि तवरा लेखन में बाधक, यानी कि जो देवनागरी लिपि है वो शीघ्रता के साथ नहीं लिखी जा सकती है। इसका कारण ये है कि देवनागरी जो लिपि है उसमें एक शब्द को जब हम लिखते हैं तो अपने हाथ को कभी ऊपर, कभी नीचे, कभी आगे, कभी पीछे, क्योंकि मात्राओं का क्रम उसी प्रकार से होता है, ले जाना पड़ता है, जो श्रम साध्य भी होता है और अधिक समय भी लगता है लिखने में। दूसरी बात कि कंप्यूटर पर जब इनको हम टाइप करते हैं तो लगभग इसके लिए हमें 403 टाइप की आवश्यकता होती है और इस वजह से अत्यधिक टाइप होने के कारण इसे लिखने में बड़ी दिक्कत आती है। अति शीघ्रता के साथ इसको लिखा नहीं जा सकता है। ये एक सबसे पहली जो इसमें न्यूनता देखी जाती है। दूसरी जो न्यूनता है या दोष है वो है देवनागरी लिपि में चिन्हों की अनेक रूपता है, यानी कि एक ही चिन्ह जिसका उच्चारण एक प्रकार से है लेकिन उसके दो रूप प्रचलित हैं। अब कौन से रूप को मानक माना जाए, किस रूप को स्वीकार किया जाए और उस रूप को लेकर के भ्रम भी पैदा हो जाता है। इसलिए इस एक रूपता का अभाव होने के कारण और दिव्य विधि से, दो प्रकार की विधि से एक ही अक्षर को लिखा जाता है, इसके कारण ये दोष उत्पन्न होता है। जैसे हम उदाहरण के तौर पे देखते हैं कि ए, झ, ल, ण और इसी के साथ साथ हम ध को भी देखते हैं। ये वर्ण हैं, द्विविधि से भी लिखे जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा ए है, वो इस प्रकार से भी लिखा जाता है। झ है, वो इस प्रकार से भी लिखा जाता है। ल है, वो ऐसे लिखा जाता है। ण आप देखते हैं कई जगह ऐसे लिखा जाता है और ध है, वो कई जगह ऐसे लिखा जाता है। इस प्रकार से ये जो पांचों जो वर्ण हैं, उनके लिखने के जो रूप हैं वो दो हैं। दो प्रकार से इसको लिखा जाता है, इसलिए एक सामान्य पाठक के सामने समस्या उत्पन्न हो जाती है कि कौन से रूप को सही माना जाए और कौन से रूप को माना जाए। हालाँकि जो उपयुक्त जो रूप है, इसको देवनागरी लिपि में स्वीकृत किया गया है, मान्य किया गया है और जो ध का जो रूप है वो इसको मान्य किया गया है। इसलिए यही अगर मानकीकृत दृष्टि से देखें तो देवनागरी लिपि में इन्हीं वर्णों को मान्यता प्रदान की गई है। इसके बाद हम बात करते हैं कि देवनागरी लिपि में क्रमानुसारिता के गुण का अभाव है। यानी कि भाषा में क्रमानुसारिता का मतलब है जिस क्रम में लिखी जाती है उसी क्रम में उसका उच्चारण होना चाहिए, लेकिन इसका अभाव देवनागरी लिपि में देखने को मिलता है, क्योंकि मात्राएँ ऊपर नीचे आगे पीछे लगती हैं, इसलिए उसका उच्चारण का जो क्रम है वो भी बिगड़ जाता है। उच्चारण का जो क्रम है वो क्रमानुसार नहीं रह पाता है। जैसे हम देखते हैं एक शब्द के कि पिता शब्द है। पिता शब्द में ई की मात्रा है, लघु ई की मात्रा है, और लघु ई की मात्रा जब हम उच्चारण करते हैं तो प के बाद आती है। पिता प के बाद होती है, लेकिन लिखी पहले जाती है, यानी कि शब्द में प्रयुक्त होती है पहले और उच्चारण होता है प के बाद, इसलिए क्रमानुसारिता का अभाव भी इसमें देखने को मिलता है। अगली जो बिंदु है, अगला बिंदु है मात्रा प्रयोग में अनेक रूपता, यानी कि जो देवनागरी लिपि में स्वर की जो मात्राएँ हैं, जो प्रत्येक शब्द को बनाने में या वर्ण को बनाने में उसके लगती हैं व्यंजन के, उनमें एक रूपता नहीं है। कोई मात्रा ऊपर लगती है, कोई नीचे लगती है, कोई आगे लगती है, कोई पीछे लगती है। जैसे ऊ की मात्रा है वो नीचे लगती है, ए की मात्रा है वो ऊपर लगती है, और ई की मात्रा छोटी ई जो पहले लगती है, बड़ी ई की बाद में लगती है। दीर्घ और ह्रस्व स्वरों की मात्रा के लगने का स्थान अलग अलग होता है। इस वजह से मात्राओं की अनेक रूपता नहीं मिलती है, जो भी एक न्यूनता देखी जाती है, कमी मानी जाती है। अगला जो दोष है वो है साम्य मूलक वर्णों की समस्या। साम्य मूलक वर्णों की समस्या से तात्पर्य यह है कि जो विभिन्न जो वर्ण हैं या देवनागरी लिपि के चिन्ह हैं, उनमें बहुत से चिन्ह इस प्रकार के हैं जो एक दूसरे से बिल्कुल लगभग मिलते हुए हैं। बहुत सूक्ष्म अंतर के साथ उनको लिखा जाता है, उनके लिपि चिन्ह निर्धारित हैं, इसलिए उन लिपि चिन्हों को लिखते समय या पढ़ते समय उनमें भ्रम की स्थिति पैदा हो जाती है, उच्चारणगत भिन्नता हो जाती है, जिससे अशुद्ध लेखन भी हो जाता है और अशुद्ध उच्चारण भी हो जाता है। जैसे हम उदाहरण के तौर पे देखेंगे कि साम्य मूलक जो वर्ण हैं वो कौन कौन से, जैसे घ और ध एक ही प्रकार से लिखा जाता है। ध में ऊपर जाकर के एक छोटी सी घुंडी होती है और घ को सीधा शिरोरेखा से मिला दिया जाता है। अब अगर थोड़ा बहुत भी अगर चूक जाए टंकण में या व्यक्ति घुंडी न लगा पाए और उसमें ऊपर की जो शिरोरेखा मिल जाए तो ध का घ बन जाता है और घ का अगर घुंडी लग जाए तो ध बन जाता है। उच्चारण में पूरी तरह से भिन्नता हो जाती है, अर्थ में और शब्द भी बदल जाता है। इसी प्रकार से मैं और भय में भी साम्यता है। मैं और भय में मैं सीधा शिरोरेखा से जाके मिलता है, भय में घुंडी होती है और दोनों को अगर ऊपर मिल जाए घुंडी से ऊपर शिरोरेखा तो भय का मैं बन जाता है और मैं का कई बार भय भी पढ़ा जाता है, क्योंकि भय का तो दूसरा रूप भी प्रचलित है। अगर ऐसे उसको लिखा जाए तो उसमें और भी दिक्कतें पैदा हो जाती है। इसी प्रकार से एक हमारे ख है, जैसे ख को हम लिखते हैं लगभग यूं इस प्रकार से लिखते हैं, लेकिन जब रव लिखना होता है तो कई बार हम उसको रव को लिखते हैं तो उसको ख पढ़ा जाता है। होता है रव, जैसे कल रव कलक हो गया, और ख, इसलिए इसमें भी बड़ी साम्यता देखने को मिलती है। ये एक दोष इसमें देखा जाता है। इसके बाद अगली जो न्यूनता हमें दिखाई देती है वो हिंदी में देवनागरी लिपि में संयुक्त अक्षर, चार संयुक्त अक्षर हैं जिनको लिखा जाता है। है। उसके अलावा जो संयुक्त अक्षर लिखने की जो परंपरा है, जो विधियां हैं, वो भी अलग-अलग है। एक रूपता का अभाव, कहीं खड़ी पाई को हटा करके संयुक्त बनाया जाता है, कहीं आधे का आगे का जो हर्फ है उसको काट करके संयुक्त बनाया जाता है। तो इस प्रकार से विभिन्नता उसमें देखने को मिलती है। जैसे हम देखते हैं कि तख्त तो होता है, उसमें इस प्रकार से लिखा जाता है, आम पाठक को पता नहीं लगता इसमें कहाँ क युक्त है, कहाँ त युक्त है। फिर जैसे क के साथ संयुक्त बनाया जाता है तो क के आगे का नुक्ता हटा दिया जाता है। ध के साथ बनाया जाता है तो ध के आगे की खड़ी पाई हटा दी जाती है। जब हम च को लिखते हैं, च का संयुक्त बनाते हैं तो उसके नीचे भी च लिख देते हैं और इस प्रकार से भी लिख देते हैं। जैसे ट है, इसके नीचे र लगाते हैं तो ट्र हो जाता है, वही प के नीचे र इस प्रकार से लगता है। इस प्रकार से जो संयुक्त जो अक्षर लेखन के रूपों में जो विभिन्नता है वो भी एक भ्रम पैदा करती है कि इसका उच्चारण किस प्रकार से किया जाए, कैसे किया जाए। अगला है र के अनेक रूप मिलते हैं। र जो लिपि चिन्ह है उसके हिंदी में चार प्रकार के प्रयोग मिलते हैं, चार प्रयोग उसमें मिलते हैं, जिसके उदाहरण हम देखते हैं कि धर्म, कर्म, राष्ट्र, कृष्ण। यानी कि कहीं मैं ऊपर लग, र ऊपर लगता है, कहीं नीचे लगता है, नीचे लगता है, नीचे लगता है। तो इसमें हम इसका उच्चारण कैसे करें? जैसे धर्म है, इसमें मैं के ऊपर रह लगा लेकिन उच्चारण इसका मैं से पहले हुआ। कर्म है, उसमें क के नीचे लगा लेकिन उच्चारण उसके क के बाद में हुआ। इस प्रकार से ये भ्रम की स्थिति पैदा हो जाती है कि जो र लगा है उसका उच्चारण स्थान क्या होगा, क्या उस जिस वर्ण के साथ वो संयुक्त रूप से लगा है उससे पहले होगा या उसके बाद होगा। ये एक सामान्य पाठक जिसको र के लगने के स्थान का पता नहीं है उसके लिए बड़ी भ्रम की स्थिति पैदा कर देता है कि इसका उच्चारण कहाँ जाए। अगर वो कर्म के न से धमर बोलेगा और कर्म को अगर धर्म के हिसाब से बोलेगा तो, तो उसमें दिक्कत हो जाती है। क्योंकि ये हम ज़रूर देख लेते हैं कि जब ऊपर जो लगता है, ये विशेष ध्यान देने की बात है रे में, अगर इसको खोल के हम देखें तो ये होगा यू. हल चिन्ह लगने का मतलब है कि स्वर रहित है। तो यहाँ पर जो धर्म बोला गया है, यहाँ पर जो र ऊपर लगा है उसका उच्चारण पहले है और ये स्वर रहित है, आधा है, ये आपको ध्यान रखना है। दूसरी जब हम बात करते हैं कर्म की, तो इसमें ये लिखा जाएगा। कर्म में जो क है वो स्वर रहित है और र पूरा है। इसी प्रकार से राष्ट्र में ट के नीचे लगा है तो ट अधूरा है, र पूरा है। इसी प्रकार से जब क के नीचे लगा है तो र पूरा है, यानी कि इसको री बोल देते हैं। इसलिए ये ध्यान रखना है कि जो ऊपर बैठता है, यानी कि जो ऊपर लगता है, वो स्वर रहित व्यंजन होगा र, यानी कि आधा होगा, और अगर नीचे लगेगा किसी भी वर्ण के तो ये मान लीजिए कि जिस वर्ण के नीचे लगा है वो वर्ण आधा होगा, स्वर रहित होगा, और नीचे लगने वाला जो र है वो पूर्ण होगा। यानी कि सामान्य भाषा में समझ सकते हैं कि जिस प्रकार से हम कंधे पे बैठाते हैं किसी को, तो हल्के व्यक्ति को कंधे पे बैठाते हैं, ताकतवर व्यक्ति उसको बैठाने वाला होता है। इस प्रकार से हम इसको समझ सकते हैं। इस सब में थोड़ी सी आपको स्थिति भ्रम की बन जाती है कि क के नीचे जो र है वो री की तरह कृष्ण का उच्चारण होता है, लेकिन जो री है उसके लेखन के आधार पे तो वो प्रचलित है, लेकिन उसका उच्चारण देवनागरी में री की तरह होने लग गया है। इसलिए इसमें कोई दोष नहीं है, इसको समझ सकते हैं आप इस प्रकार से कि ये र है। इसके बाद अगला है स के तीन रूप। अनेक रूपता वाली बात आ गई कि स के तीन रूप हमें मिलते हैं, स स स। अब उच्चारण में, अब हम सामान्यतः जब उच्चारण करते हैं तो एक ही प्रकार से कर देते हैं, उच्चारण में भिन्नता जबकि अलग अलग हैं। स है वो तालव्य है, ये स है दंत्य स है और ये मूर्धन्य स है, यानी कि उच्चारण स्थान अलग अलग है। तालव्य को जब जीवा तालु से टिकती है श बोले जाता है। सामान्य रूप से जो दांतों से जब हमारी जीभ टकराती है उसको स बोला जाता है ये वाला, और मूर्धा में जब जीभ उल्टी घूम करके लगती है उसको श षटकोण बोला जाता है। इसलिए उच्चारणगत स्थान अलग अलग हैं, लेकिन सामान्यतः इनका उच्चारण दंत्य स की तरह होने लग गया है, इसलिए भ्रम की स्थिति पैदा हो जाती है। जब हम लिखते हैं तो अशुद्धता का भय बना रहता है कि क्या ये शुद्ध है या अशुद्ध है। अब जैसे शशि है, चंद्रमा है, उसमें ये वाला स आता है, लेकिन कई लोग ये लिख देते हैं तो वह अशुद्ध हो गया। इसलिए ध्यान रखने वाली बात है, ये भी एक भ्रम पैदा करने वाली, ये भी एक सामान्यतः हम दोष की श्रेणी में इसको रख सकते हैं। अगला है री अनावश्यक वर्ण है। जो री है वो संस्कृत में एक स्वर था और छोटी और बड़ी री दोनों प्रचलित थी, लेकिन देवनागरी लिपि में जो री है वो लेखन के आधार पे तो प्रचलित है, जिसको हम स्वरों में स्थान देते हैं, इसलिए ग्यारह स्वर बनते हैं, लेकिन उच्चारण इसका री हो गया है।
यानी कि उच्चारण के आधार पे अब ये शुद्ध स्वर नहीं रहा है, व्यंजन के साथ ई मिलकर के बोला जाने लगा है। इसलिए इस री जो जो हमारे आज भी प्रचलित है, हम उसको साथ रखते हैं, स्वरों के साथ संख्या ग्यारह बना देते हैं, उसमें कहीं भी आवश्यकता नहीं है। अगर इसको हटा दिया जाए तो अब इससे काम चल जाता है। ये भी एक अनावश्यक लिपि चिन्ह होने के कारण ये दोष की श्रेणी में आ जाता है। इस प्रकार से ये विभिन्न जो छोटी छोटी जो कमियां हैं, जो देवनागरी लिपि की वैज्ञानिकता पर प्रश्न चिन्ह लगाते हैं, हालांकि ये इतनी बड़ी कमियां नहीं है, इन सभी कमियों का कहीं न कहीं निवारण है और उस निवारण को ध्यान में रखते हुए अगर हम इसका प्रयोग करें तो निश्चित रूप से एक श्रेष्ठ लिपि के रूप में इसको हम स्थापित कर पाते हैं। धन्यवाद।